तो आपको यूट्यूब डॉट कॉम में लिखना होगा और इस तरह से हमारे पास एक इंट्रफेस को लगा। इसमें आपने को desktop side पर क्लिक करना होगा वीडियो को पूरा देखना मैं आपको step by step बताऊंगा किस तरह से हम यहाँ पर अपने message और comments को बन कर सकते हैं तो desktop side में मैंने क्लिक किया है तो यहाँ पर हमारे youtube.com खुल चुका है यहाँ पर हमें हमारे channel पर जाने के लिए हमारे channel के logo पर क्लिक करना होगा right hand side में जो आपको उपर नज़रा रहा है यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको your channel option सो होगा यहाँ पर क्लिक करने के बाद हम हमारे channel पर पहुंच जाएंगे जहाँ पर हमें दो option सो होगे कस्टमाई चेनल और यूट्यूब इस्टूडियो इस वीडियो को आप पूरा देखना मैं आपको step by step बता रहा हूँ आप किस तरह से इसमें क्या कर सकते हैं और किस तरह से अपने comment बर्द कर सकते हैं यहां पर यूट्यूब इस्टूडियो पर हम क्लिक करेंगे यहां पर तो हमें यहां सबसे नीचे option वोगा left hand side में setting का option मना होगा और setting पर अगर क्लिक करेंगे तो हमारे पास setting का page खुल जाएगा तो हमें किस तरह से शो होगा यह देखिए setting का page हमारे पास open हो चुका है यहां पर आप देख सकते हैं जा setting में general channel upload default permission और इसके नीचे में scroll करके आपको बताता हूँ और भी option हमें show होंगे जिसे community और यहां पर अगर community पर हम click करेंगे तो हमें यहां पर automated filters और defaults के option शो हो रहे हैं तो यहां हमें defaults पर click करना होगा जो second option यहां पर दिया हुआ है यहां पर click करेंगे तो हमारे पास दो option आएंगे एक आपके new video पर जो comment आते हैं अगर उन्हें बंद करना चाहते हैं तो आप यहां click कर सकते हैं और आप इस तरह से बंद कर सकते हैं अगर चालू करना चाहते हैं चालू भी कर सकते हैं यह चार option आपको शो हो रहे हैं सबस्क्राइब करने हैं तो क्लिक करके सेव के बटन जो नीचे आपको शो हो हो रहा है यह अगर क्लिक कर देंगे तो आपके सारे मेसेज और कमेंट्स बंद हो जाएंगे और आ आप अपने चेनल को बड़े अच्छी तरीक चलाब आएंगे और जानकर एक अच्छी जाए तो हमारे चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब करें और ऐसे यूटिवर के और वीडियो देखना चाहें तो हमारे इस चैनल पर देख सकते हैं धन्यवाद